नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूँ डॉक्टर वाई राखी, आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ फाइव मिनट StorizZ में। सबसे पहले कमेंट्स में जाकर जय माता दी लिखिए ताकि मुझे पता चलता रहे आप लोग कैसे हैं, परिवार में सब कैसे हैं। मैं आपकी अपने इस यूट्यूब परिवार के साथ और अपने परिवार के साथ बिल्कुल ठीक हूँ। आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। आज की कहानी मज़ेदार लेकिन दो कहानियाँ क्योंकि छोटी छोटी हैं। एक बार एक आप अगर मेरे उस चैनल से जुड़े हैं तो ये कहानी मुझसे आप कई बार सुन चुके होंगे। एक बार एक दर्जी कपड़े जो है वो सिलता था, उसका बेटा उसके पास आता था जब उसको स्कूल नहीं होता था टाइम पास में, तो वो अक्सर एक बात देखता था कि उसके पापा कैंची से कपड़े काटते हैं और उसको पैर के नीचे रख देते हैं और सुई से कपड़े सिलते हैं, उसे टोपी में ताज की तरह लगा लेते हैं। बेटा रोज ये देखता, लेकिन जिज्ञासा उसकी ये होती कि पापा ऐसा क्यों करते हैं। तो एक दिन उसने अपने पिता से पूछा, पापा आप ऐसा क्यों करते हैं? पिता ने बड़ा ही खूबसूरत जवाब दिया। पिता ने कहा, क्योंकि कैंची काटने का काम करती है और जो इंसान आपकी ज़िंदगी में या कोई भी चीज़ आपकी ज़िंदगी में काटने का काम करती है, या तो वो आपसे दूर रहती है या वो आपके पैरों में रहती है। और सुई हालाँकि छोटी है लेकिन सिलने का काम करती है, इसलिए सर का ताज बनती है बेटा। इसलिए ज़िंदगी में हमेशा रिश्तों को जोड़ने वाले बनना, काटने वाला कभी मत बनना। तो कैसी लगी आपको ये स्टोरी? और इसके साथ एक और मोटिवेशनल स्टोरी। एक बार एक बारह सिंघा था, उसको अपने सिंघों पर बड़ा नाज था। वो एक नदी के किनारे पानी पीने गया, तो जब उसने सर नीचे झुकाया तो जल के अंदर उसे अपने सिंग दिखाई दिए। उसने कहा, अरे वाह भगवान, कितने खूबसूरत सिंग है मेरे, मेरे से ज्यादा खूबसूरत सिंग और कोई खूबसूरत जानवर इस दुनिया में नहीं हो सकता। तब उसने अपना मुंह पानी पीने के लिए और नीचे किया तो उसको अपने पैर दिखाई दिए। पैर बड़े ही बदसूरत होते हैं बारह सिंगा के, बड़े गंदे होते हैं। उसने देखकर कहा, हे भगवान, इतने गंदे पैर मुझे क्यों दिए, कितने सुंदर सिंग देने के क्या पैर सुंदर नहीं दे सकता था। और उसने अपने पैर पीछे करके छुपा लिए और पानी पीने लगा। इतने में दो शिकारी आए और उसके ऊपर रिवॉल्वर गोली चलाने लगे। बारह सिंगा बड़ी स्पीड से भागा, बड़ी स्पीड से भागा और अपनी जान बचाता हुआ एक जंगल में घुस गया। लेकिन शिकारी भी नहीं माने, शिकारी भी उसके पीछे चलते रहे, चलते रहे। वो पैर जो बदसूरत थे उन्होंने उसकी जान बचाई और वो सिंह जिन पर उनको नाच था पेड़ों के बीच में फंस गए और शिकारी आके बारह सिंगा को मार कर चले गए। मरते मरते उसे इस बात का एहसास हुआ कि जिंदगी में कई बार कई रिश्ते हमारे पास भी होते हैं जो शायद रंग में काले, मोटे या बदसूरत होते हैं, लेकिन हम सिर्फ खूबसूरत चीजों की तरफ आकर्षित होते हैं। कई बार आपका दोस्त गरीब हो सकता है, काला हो सकता है, मोटा हो सकता है, लेकिन याद रखिएगा कि खूबसूरती हर वक्त काम नहीं आती। कई बार बदसूरत चीजें ही हमारी जान बचाती हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी पसंद आई होगी। अपने बच्चों को भी जरूर बताएं, सुनाएं। और दोस्तों और बच्चों, दोस्त हमेशा चुनो, सोचो, समझो, फिर उन्हें चुनो। कभी भी रंग गोरा देखकर गर्लफ्रेंड चुन लेना या अमीर देखकर दोस्त बना लेना आपको मुसीबत में डाल सकता है। जैसे सुशांत सिंह राजपूत ने रिया चक्रवर्ती से दोस्ती करते वक्त कभी नहीं सोचा था कि उसकी जान भी जा सकती है। तो जो चीज दूर से बड़ी खूबसूरत लगती है वो अक्सर नुकसान पहुंचाती है। जय माता दी।